नमस्कार, वरुण पांडे नाम है हमारा। आप देख रहे हैं XonBary का संकलन खनन। आज के एपिसोड में हम बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि अधिकतर जो मेरे पास कॉल या व्हाट्सएप या एसएमएस या फिर बहुत सारे भाइयों का कॉल आया था, वो समझ नहीं पा रहे कुछ कुछ टेक्निकल लैंग्वेज बोल लीजिए या फिर एक जर्नल लैंग्वेज जो क्रशर प्लांट में यूज़ किया जाता है चीज़ों को समझने के लिए। जैसे बहुत लोगों को कंफ्यूजन था कि TPH आप बोलते रहते हैं, TPH मतलब क्या होता है। बहुत लोगों को 20 mm 10 mm नहीं समझ में आ रहा था, Aggregate मतलब क्या होता है। तो वो कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ये छोटे छोटे पॉइंट्स क्या होते हैं, ताकि बहुत लोगों को ये भी कंफ्यूजन है primary स्टेशन मतलब क्या होता है, सेकेंडरी स्टेशन मतलब क्या होता है। तो इस छोटे छोटे पॉइंट्स के ऊपर अलग अलग पॉइंट्स को व्याख्या करके हम लोग आज डिस्कशन करेंगे कि ये सारे पॉइंट्स क्या होते हैं और इनका क्या यूज़ है क्रशर प्लांट इंडस्ट्री में। पहले पॉइंट पे आते हैं TPH. TPH का जो फुल फॉर्म है ये टन पर आवर है। टन पर आवर क्यों यूज़ किया जाता है? जैसे हर एक चीज़ का एक आ, मात्रक होता है। जैसे आप अगर कभी सब्जी लेने जाते हैं तो आप वहाँ वहाँ पे किलो पे उससे बात करते हैं कि सर कितने रुपए किलो है आपका आलू, कितने रुपए किलो है। या फिर अगर आप कपड़ा खरीदने जाते हैं तो वहाँ आप मीटर पे बात करते हैं कि कितने रुपए मीटर मिलता है कपड़ा। तो वैसे ही अगर हम लोग क्रशर की डिस्कशन करते हैं या फिर क्रशर बेचते हैं या ख़रीदते हैं तो उस समय वहाँ पे हम लोग TPH पूछते हैं, टन्स पर आवर, यानी आपके क्रशर जो आप बेच रहे हैं या ख़रीद रहे हैं या फिर आप जो लगा रहे हैं या फिर आप जो प्लानिंग कर रहे हैं उस क्रशर का टन्स पर आवर आउटपुट कितना है या फिर वो आउटपुट किस चीज़ का है टन्स पर आवर। जैसे अगर हम लोग बात करेंगे 20 mm का पर आवर आउटपुट कितना है, 10 mm का कितना है, 40 mm का कितना है, पैंसठ का कितना है या फिर GSB का कितना है। तो टन्स पर आवर में ही हम उसको डिसाइड करते हैं। टन्स पर आवर मतलब हो गया एक टन प्रोडक्शन, यानी कितने टन प्रोडक्शन हर घंटे में वो मशीन कर रही है, हर घंटे में कितने टन प्रोडक्शन वो मशीन कर रही है, उस पर डिसाइड किया जाता है कि 20 टन, 40 टन, 60 टन या फिर 120, 50 या फिर 150, 200, 250, 1000 टन या फिर 500 टन का जो हम लोग क्रशर की बात करते हैं, ये टन्स पर डिसाइड किया जाता है। तो जैसे ये क्लियर हो गया कि टन्स पर आवर, कितना टन पर आवर को हम लोग टन्स पर आवर यहाँ पे बोल रहे हैं। ये एक मात्रक है जो हम लोग क्रशर खरीदने या बेचने वक्त डिस्कशन में रखते हैं ताकि इसका एक मात्रक क्लियर हो जाए। दो नंबर पॉइंट, बहुत लोग पूछ रहे हैं twenty M M, ten M M, six M M, dust, ये सब क्या है। ट्वेंटी एम एम मतलब ट्वेंटी एम एम का रोड़ी अगर आप बोल लीजिए हिंदी में, या फिर Aggregate बोल लीजिए, या फिर पत्थर का साइज़, जो पत्थर का आउटपुट प्रोडक्शन है वो 20 mm है, तो उसको हम लोग बोलेंगे 20 mm का पत्थर है। जैसे बोलचाल की भाषा में एक इंच आधा इंच हम लोग बोलते हैं, या फिर पौना आधा, इस तरह से बोला जाता है अलग अलग जगहों पर। तो या फिर बोल सकते हैं कि हम बड़ा वाला गिट्टी, छोटा वाला गिट्टी, इस तरह से हम लोग बोलते हैं। बट टेक्निकली इसको एम एम में हम लोग नापते हैं। जैसे मीटर होता है वैसे ही एम एम होता है। आपके पास बच्चे के पास स्केल होगा, बहुत आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। वहाँ पर जाइएगा तो एक छोटा स्केल आता है, एक बड़ा स्केल आता है। जो छोटा स्केल आता है वो छः इंच का होता है। तो छः इंच गुणे लगभग आप मान के चलिए 25 एम एम का एक इंच हम लोग कंसीडर करते हैं। तो छः इंच को हम लोग 25 से डिवाइड करेंगे तो आपको वो आपको कितने एम एम का है वो इंच, वो क्लियर हो जाएगा। तो आप इस चीज़ से आप इसको नाप सकते हैं कि कितने एम एम का पत्थर है, तो उसका साइज़ क्या है, तो आप इंच से आप इसको नाप सकते हैं। वैसे ही टेन एम एम होता है, वैसे ही ट्वेंटी एम एम होता है। तो इस तरह से इसको नापा जाता है। इस, इसी साइज़ के पत्थर के लिए उस प्रोडक्शन को डिसाइड किया जाता है, इसलिए इसको twenty M M, ten M M, five M M ऐसे बोलते हैं। अब अगर बहुत लोग बोलते हैं minus twenty M M, minus twenty M M मतलब ट्वेंटी एम एम का सबसे बड़ा पत्थर होगा वहाँ पे, और उससे छोटे पत्थर कितने हैं। तो अगर मैं बोलता हूँ कि माइनस ट्वेंटी एम एम का प्रोडक्शन 140 टन है, मतलब सबसे बड़ा पत्थर ट्वेंटी एम एम हो गया, और उससे छोटे पत्थर जीरो तक उनको मिलाने के बाद जो प्रोडक्शन होता है वो हो गया 140 टन। तो ये हो गया माइनस ट्वेंटी का प्रोडक्शन। तो आशा करता हूँ ये क्लियर होगा आपको कि twenty M M, ten M M और डस्ट जो है ये कैसे पार्टिकल्स होते हैं, ये साइजेस के लिए हम लोग एम एम का यूज़ किया जाता है यहाँ पे। अब आते हैं, बहुत लोग पूछते हैं Primary स्टेशन क्या होता है। हाँ, ये सब्जेक्ट मैं अलग से बनाने वाला हूँ पूरा पूरा एपिसोड इसके ऊपर कि Primary स्टेशन, सेकेंडरी स्टेशन और टर्सरी स्टेशन क्या होता है। बट एक संक्षेप रूप में आपको समझा दूँ, Primary स्टेशन जहाँ पे सबसे पहले पत्थर को तोड़ते हैं उसको हम लोग Primary स्टेशन बोलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि Primary स्टेशन में Jaw क्रशर ही लगा हो या फिर कुछ और मशीन ही लगी हो, जहां पर भी हम लोग पहली बार क्रशर को पत्थर को तोड़ रहे हैं उसको हम लोग Primary स्टेशन बोलेंगे। बहुत जगह ऐसा होता है कि वहाँ Jaw क्रशर लगा हो सकता है। आमतौर पर पंचानवे परसेंट केसेस में यही रहेगा कि आपको सबसे पहले Jaw क्रशर लगा हुआ मिलेगा, बट ऐसा नहीं है कि Jaw क्रशर को हम लोग Primary स्टेशन बोल दें सीधा। Primary स्टेशन मतलब जहाँ भी सबसे पहले हम पत्थर तोड़ रहे हैं। और बहुत जगह ऐसा होता है, जैसे एमपी में बहुत जगह सैंड स्टोन बोलते हैं या फिर बलुआ पत्थर बोलते हैं, वहाँ पे बहुत हल्के ग्रेड का पत्थर होता है जिसको SAND या फिर डस्ट बना के वो लोग सेल करते हैं। वो लोग डायरेक्टली एक Roll crusher लगा लेते हैं या फिर एक Vsi लगा लेते हैं और डायरेक्टली अपना सारा का सारा मटेरियल Roll crusher में फीड करके ही तोड़ते हैं। तो उस केस में वो Roll crusher वहाँ primary स्टेशन का काम कर रहा है। उत्तराखंड अगर आप चले जाइएगा तो वहाँ का सबसे बड़ा पत्थर का साइज़ जो आता है वो छोटा आता है। तो वो लोग क्या करते हैं कि Jaw क्रशर नहीं लगाते हैं या फिर बहुत छोटा सा Jaw क्रशर अगर लगा लिए तो ठीक है, नहीं तो वो भी नहीं लगाते हैं। सीधा जो मटेरियल जो है वो सीधे एक Cone crusher में फीड कर देते हैं। उस केस में Cone crusher ही उनका primary स्टेशन हो जाता है। तो primary उसको बोलते हैं जहाँ सबसे पहले हम लोग पत्थर डालते हैं। जैसे स्कूल्स में भी आप साधारण रूप से समझिए primary स्कूल बोलते हैं, यानी प्राथमिक स्कूल। तो प्राथमिक जहाँ पे हम लोग डाल रहे हैं उसको हम लोग primary बोलेंगे, बस इतना ही है, कंफ्यूज मत होइए। Primary मतलब Jaw क्रशर नहीं होता है, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। Primary मतलब वो, वो जगह या फिर वो मशीन जहाँ सबसे पहले हम पत्थर डालते हैं। सेकेंडरी मतलब सेकेंडरी स्कूल मतलब सेकेंडरी मशीन जहाँ पे हम लोग दूसरे नंबर पे primary के बाद जहाँ सबसे पहले पत्थर को तोड़ते हैं उसको हम लोग सेकेंडरी स्टेशन बोलेंगे। वहाँ कौन सी मशीन लगी है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट। इसके बारे में पूरा एक मैं एपिसोड बनाऊंगा with pictures and everything, picture और सारी चीज़ों के साथ में मैं एक एपिसोड बनाऊंगा जो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगी इसके लिए। अब आ जाते हैं थोड़े से screen के बारे में जानकारी ले लेते हैं। एक बेसिक कॉन्सेप्ट, मैं आपको एग्जैक्ट पूरा एकदम अंदर का नहीं बता रहा हूँ, मैं एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपका दिमागी रूप से जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा बहुत अलग है लोगों का, तो उसको मैं ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ। अलग अलग साइज़ के screen होते हैं, उनका साइज़ भी अलग अलग मापदंडों पे किया जाता है, अलग अलग मॉडल्स लिखे रहते हैं हर एक मशीन के ऊपर। ज़रूरी नहीं है कि वो मॉडल ही उसका साइज़ हो। बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि वो मॉडल नंबर ही साइज़ होता है, बट ऐसा नहीं है कि ये मैंडेटरी हो कि वहाँ हमेशा ही मॉडल नंबर ही साइज़ होगा, ये मैंडेटरी नहीं है। तो जैसे हम लोग बोलते हैं बीस छः का झरना, तो अगर हम लोग अगर हम लोग देसी लैंग्वेज में बात करें तो ये इसको बोलते हैं बीस फुट बाई छः फुट का झरना, इसको जनरली लोग बोलते हैं बीस छः का झरना, ठीक है। तो बीस छः का झरना मतलब हो गया बीस फुट बाई छः फुट का झरना, ठीक है। अब इसमें आता है डेस्क, फोर डेक का झरना, थ्री थ्री डेक का झरना, चार डेक का झरना। तो ये झरने का अलग अलग डेस्क होते हैं। इसके बारे में मैं अलग से एक screen का पूरा एपिसोड बनाऊंगा, उसके बारे में डेस्क को कैसे पहचानेंगे और कौन से डेक में क्या क्या मटेरियल आप लोग निकाल सकते हैं, उसके बारे में मैं एक अलग से बना दूंगा आपको एपिसोड, जिसमें सिर्फ screen के बारे में मैं आपको एक अलग से पूरा का पूरा एपिसोड एक समझा के बता दूंगा, ताकि आपको screen के बारे में पूरी जानकारी हो जाए कि screen काम कैसे करता है और screen का आउटपुट कैसे लिया जाता है और screen का यूज़ क्या है, क्या screen भी एक स्टेज बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक अलग से एपिसोड बना के क्लियर कर दूंगा। बहुत लोगों ने पूछा कि क्या क्रशर प्लांट से जीएसबी निकल सकता है। तो जीएसबी क्या होता है पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा। जीएसबी का जो फुल फॉर्म है ये ग्रैनुलर सब बेस बोलते हैं इसको। जीएसबी एक आम भाषा में अगर मैं आपको हिंदी में समझाऊं, एक मिक्स मटेरियल होता है जिसका एक ग्रेडेशन डिसाइड कर दिया जाता है कि हाँ माइनस फोर्टी जी है या माइनस सिक्सटी फाइव है, माइनस फिफ्टी थ्री है, मीन्स पैंतीस पैंतालीस एम एम से छोटा होना चाहिए या तीस एम एम से छोटा होना चाहिए। एक जीएसबी का ग्रेड है, ये एक मिक्स मटेरियल होता है, इसमें कोई एक अलग ये नहीं है कि उसमें ट्वेंटी ट्वेंटी ही है सिर्फ या फोर्टी फोर्टी का ही मटेरियल है, मिक्स मटेरियल होता है और इसको हम लोग जीएसबी बोलते हैं। तो इसका आंसर यही है कि हाँ, हर क्रशर में आप चाहें, किसी भी क्रशर में आप चाहें तो आप जीएसबी बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जीएसबी नहीं बना सकते हैं। हर एक क्रशर प्लांट पहले जीएसबी ही बनाता है, उसको screen करने के बाद ही आप अलग-अलग मटेरियल करते हैं, तभी एक उसका प्रोडक्शन अलग-अलग और अलग-अलग उसको प्रोडक्ट में हम लोग डिवाइड करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको कोई स्पेशल प्लांट लगाना पड़ता है जीएसबी के लिए, सेम प्लांट होता है, उसका सेटअप अलग लगाना पड़ता है, उसके CONVEYORS अलग होते हैं, हो सकता है वहाँ SCREENING भी आपको करनी पड़ जाए बहुत कुछ जगहों पर। तो ऐसा नहीं है कि आपको लिए स्पेशल कोई मशीन आती है, कोई अलग मशीन आती है स्पेशल जो सिर्फ जीएसबी बनाने के लिए मैन्युफैक्चर की जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जनरल प्लांट होता है जो जीएसबी बनाता है। SAND प्लांट क्या होता है ये भी अब बहुत लोगों ने पूछ डाला। SAND प्लांट बोलने का कोई मीनिंग मुझे नहीं समझ में आता है। जनरली बहुत लोग बोलते हैं SAND प्लांट, SAND प्लांट। कुछ लोगों का ये लगता है कि SAND प्लांट मतलब एक सैंड WASHING प्लांट को SAND प्लांट वो बोलते हैं, कुछ लोग बोलते हैं सैंड मैन्युफैक्चरिंग मशीन को SAND प्लांट बोलते हैं। तो मैं इस चीज़ को मिक्स नहीं करूँगा कभी भी, भूल से भी, टेक्निकली या नॉन टेक्निकली कैसे भी करके मैं इस चीज़ को मिक्स नहीं करने वाला हूँ। सैंड WASHING एक अलग सब्जेक्ट है, SAND बनाना या फिर मैन्युफैक्चरिंग करना, ये दोनों ही अलग-अलग दो सब्जेक्ट्स हैं। तो इसको अलग-अलग ही मैं समझाऊंगा अलग-अलग एपिसोड्स में। तो ये एकदम क्लियर कर लीजिए कि मेरे लिए SAND प्लांट का मतलब कुछ नहीं होता है। मेरे लिए सैंड WASHING प्लांट एक प्लांट है और मेरे लिए SAND प्रोडक्शन के लिए अलग से एक प्लांट होना चाहिए जो SAND प्रोडक्शन करता है। इन दोनों को मिलाकर अगर आपको इसको SAND प्लांट बोलना है तो आपकी मर्जी है, आप बोल सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों को एक और कन्फ्यूज़न है नया नया कि Cone Crusher प्लांट और मोबाइल प्लांट एक ही होता है क्या? अभी आप खुद ही क्वेश्चन भी कर रहे हैं, खुद ही आंसर भी कर रहे हैं। Cone crusher एक क्रशर है, मोबाइल मतलब ही होता है घूमने फिरने वाला, चलने फिरने वाला, फिर या फिर जिसको इजीली मूव कर सके हम लोग, ठीक है। ये दोनों दो चीज़ें हैं। ऐसा नहीं कि Cone प्लांट है तो वो मोबाइल नहीं हो सकता है, या फिर Jaw प्लांट है तो ये मोबाइल नहीं हो सकता है। मोबाइल कुछ भी हो सकता है, ठीक है। हर जो भी मशीनरी अगर उसमें व्हील्स लगे हैं या फिर ट्रैक लगा हुआ है या फिर उसको हम लोग किसी भी तरह से मूव कर सकते हैं इजी वे में, ये नहीं कि आज लगा के फिर पाँच साल तक उसको मूव नहीं कर पा रहे हैं, उसको हम मोबाइल नहीं बोलेंगे। हाँ, अगर हाँ हमारे पास ऐसी फैसिलिटीज़ हैं कि हम उसको लगा के आज यहाँ चला रहे हैं और हो सकता है दो महीने बाद, तीन महीने बाद एक ईजिली वो मोबिलिटी कर सके या फिर ईजी उसको ट्रांसपोर्ट करना या फिर उसको एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाना अगर आसान हो तो उसको हम लोग जनरली मोबाइल बोलते हैं। मोबाइल मतलब Cone क्रशर होता है, ऐसा मैं नहीं बोल सकता हूँ इस बात को कि मोबाइल क्रशर मतलब Cone क्रशर होता है, ठीक है। मोबाइल क्रशर मतलब मोबाइल मोबाइल क्रशर मतलब होता है मोबाइल किसी भी चीज़ को मोबाइल करने को मो, मोबिलिटी को मोबाइल बोलते हैं। आप ये नहीं बोल सकते मोबाइल मतलब कौन होता है, मोबाइल मतलब Jaw होता है। मेरे लिए तो यही कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब कुछ लोगों ने पूछा सर मेरे पास 20 TPH का मोबाइल PLANT होता है क्या? हाँ ज़रूर होता है। और जिस भी टी पी एच का आपको PLANT चाहिए, 20 T P H, तीस T P H, पचास टी पी एच, सौ, दो सौ, पाँच सौ, जिस भी टी पी एच का PLANT चाहिए, अगर वो एक चेचिस पे या फिर वो एक ट्रैक पे अवेलेबल है आपके लिए तो वो एक मोबाइल PLANT है आपके लिए। ऐसा नहीं है कि बीस टी पी एच का PLANT मोबाइल पे या फिर एक ट्रक के चेचिस पे या फिर ट्रैक्टर के चेचिस पे या फिर एक्सकेवेटर के चेचिस पे या फिर ट्रैक पे अवेलेबल नहीं है, ऐसा नहीं है। तो जो भी PLANT आपको चाहिए वो हर एक मोड में अवेलेबल है इंडिया में। ऐसा नहीं है कि ये नहीं है और वो नहीं है। Construction फील्ड में इंडिया में लगभग लगभग सारी मशीनरीज अवेलेबल हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको 20 टी पी एच का, 40 टी पी एच का PLANT मोबाइल नहीं मिल सकता है। मोबाइल मतलब कोई भी क्रशर जो मूव कर सकते हैं। आगे आने वाले एपिसोड में मैं एक अलग से एपिसोड बना दूंगा जिसमें मोबाइल किसको बोलते हैं, ट्रैक किसको बोलते हैं, स्किड किसको बोलते हैं, स्टेशनरी या फिर फिक्स PLANT किसको बोलते हैं, इसका अलग-अलग पूरा का पूरा आ, मतलब कैसे इसको समझा सकते हैं। इसका एक ग्राफिकल या फिर एक फ़ोटो और पिक्चर के साथ में एक मैं अलग से एक छोटा सा एपिसोड बना दूंगा जिससे एकदम क्लियर हो जाएगा आपको कि कौन से स्टेशन को क्या-क्या बोला जाता है, फिक्स वाला किसको बोला जाता है, फिक्स वाले में क्या-क्या प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट है, मोबाइल वाले में क्या प्लस और माइनस है, और इसको ट्रैक वाले में क्या प्लस और क्या माइनस है। तो इस सारे के लिए मैं एक अलग से एपिसोड बना दूंगा तो आपको एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा कि मोबाइल क्या होता है, स्किड क्या होता है, ट्रैक क्या होता है, ये चीज़ पूरी की पूरी आपको क्लियर हो जाएगी। बहुत सारे लोगों ने पूछा कि CONVEYOR कितने लंबे रखने चाहिए। ये सवाल थोड़ा कंट्रोवर्शियल है क्योंकि ये डिपेंड करता है सबसे पहले तो आपके पास लैंड कितनी बड़ी है और कितना बड़ा साइज़ है। और ऐसा नहीं है आपके पास लैंड बहुत बड़ा है आप जितना मर्जी उतना लंबा CONVEYOR लगा सकते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप CONVEYOR लगाइएगा आपके PLANT का कॉस्टिंग, आपका लागत उतना बढ़ता जाएगा। तो आप अपने ज़रूरत अनुसार, अपने सेल के अनुसार ये डिसाइड करिए कि कितना लंबा CONVEYOR आपको रिक्वायरमेंट हो रहा है, कितने लंबे CONVEYOR के नीचे कितना टन प्रोडक्शन प्रोडक्ट आपको आउटपुट जो है वो स्टोर हो पा रहा है, जो आप इजीली वहाँ उस मार्केट में सेल कर पाएंगे। तो वो आप ये सॉरी वो आप वहाँ डिसाइड कर लीजिए ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि आपको कितना लंबा CONVEYOR रखना है। कन्वेयर्स और अपना स्टॉक के बारे में एक अलग से मैं एक फार्मूला और उसका पूरा का पूरा स्टॉक कैसे निकालते हैं और इसके बारे में मैं एक अलग से एपिसोड बना दूंगा, पूरे कैलकुलेशंस के बारे में एक छोटा सा ट्यूटोरियल दिखा दूंगा आपको, ताकि आपको क्लियर हो जाएगा कि कितना मीटर CONVEYOR लेने से कितना आपको स्टॉक बनता है। एक रफली मैं आपको यहाँ पे समझाने के लिए आया हूँ ताकि आपको चीज़ें क्लियर रहें। मैं आपको ज़्यादा टेक्निकल या फिर ज़्यादा अंदरूनी चीज़ें नहीं बताऊँगा, फिर वो धीरे धीरे कन्फ्यूज़न की तरफ आपको ले जाएगा। एक मोटे तौर पे मैं आपको एक आइडिया दे दूंगा कि कितने मीटर CONVEYOR देने से आपको कितना स्टॉक बन जाता है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल भी आ गया इसी बीच में, आ, सर SAND प्रोडक्शन के लिए Vsi अच्छा है या फिर कोई और मशीन? आ, इसके ऊपर मैं एक बहुत अच्छा, एक बहुत बड़ा एपिसोड बना रहा हूँ, ऑलरेडी मैं प्लान करके रख रखा है मैंने। Vsi या फिर Roll crusher या फिर SAND Cone या फिर आ, आपको SAND प्रोडक्शन के लिए इन चीज़ों में से सबसे बेस्ट कौन सी मशीन है, या फिर इसके अलावा हमें कौन सी मशीन लगाना चाहिए जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा SAND का प्रोडक्शन ले सकें। जनरली ज़ीरो से थ्री को भी SAND बोलते हैं, बहुत जगह ज़ीरो से फाइव को भी SAND बोलते हैं, ज़ीरो से टू पॉइंट फाइव को भी SAND बोलते हैं। तो इसका कोई ऐसा एग्जैक्ट ग्रेडेशन नहीं है, स्टेट वाइज ये चेंज होता रहता है कि कौन से साइज़ को आप लोग SAND बोलें। बहुत जगह ज़ीरो से फाइव को बोलते हैं, ज़ीरो से फोर, ज़ीरो से थ्री, ज़ीरो से टू, अलग अलग स्टेट अलग अलग ना साइजेस के हिसाब से SAND को ग्रेडेशन किया जाता है। साउथ में जाइएगा या फिर अधिकतर जगहों पे पी SAND और एम SAND में भी ग्रेडेशन है, उसके लिए भी मैं एक अलग से आपको अलग से एक एपिसोड बना रहा हूँ एम SAND और पी SAND के लिए। तो आपको ये क्लियर कर दूंगा मैं कि SAND के लिए कौन सी मशीन लेने अच्छी रहेगी आपके लिए और SAND उसके लिए बेस्ट प्रोडक्शन किस मशीन से निकल सकता है। उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और अगर आपकी और भी कोई भी जिज्ञासा हो, छोटी सी छोटी जिज्ञासा अगर आपकी हो जो आपको नहीं समझ में आता है तो हिचकिचाइए मत, आ, और कोई आपको घबराने की भी बात नहीं है। आप अपना मोबाइल उठाइए और मुझे फटाफट एक व्हाट्सएप या एसएमएस कर दीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो आप मेरे को फ़ोन कर सकते हैं जब मर्जी तब, इसमें कोई दिक्कत कोई कोताही मत आप बरतिए, क्योंकि सवाल नहीं रहने चाहिए अंदर। ऐसा नहीं है कि आप कुछ एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपके अंदर दस सवाल अभी बाकी हैं। सवाल ख़त्म करने से ही आप आगे बढ़ेंगे कि अगला सवाल क्या है हम आपके लिए या फिर अगला जवाब क्या है आपके लिए। तो ऐसा घबराइए मत, आपको जो भी कुछ पूछना हो आप व्हाट्सएप के थ्रू, एसएमएस के थ्रू, ईमेल के थ्रू या फिर कॉल के थ्रू आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसमें आपको आ, कोई भी घबराने की बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आ, मेरा नाम वरुण कुमार पांडे है या फिर वरुण पांडे बोलते हैं बहुत लोग, और आप देख रहे हैं XonBary का संकलन खनन। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।